हेलो माई डियर स्टूडेंट्स वेलकम टू दा आई एम बी एजुकेशन आज की इस वीडियो में हम करें हैं नीट ट्वंटी ट्वंटी टू के बाइलोजी के क्योशन चैप्टर वाइस और इनके हम सोलीशन बता रहे हैं एन्सियाटी से लाइन बाइ लाइन यानि किस चैप्टर में यहाँ पर जो क्योशन है वो एन्सियाटी में कहां से उसका अंसर आता है इससे पहले हम टोटल फॉर यूनिट्स करवा चुके है क्लास 11 की यह फिप्ट यूनिट है यूमन फीजियोलोजी चापर इसको हम कंप्लीट करेंगे इन सभी क्योशन के आंसर हम एन्सियाटी प्लस जो हमारे बाइलोजी के नोट्स है वहाँ से भी बताएंगे कि वह बाइलोजी के नोट्स में क्लीर है या नहीं है और कितने क्योशन्स है जो प्रिवियर्स टोपिक से आ चुके यानि पहले जो टोपिक से क्योशन पुछे जाए चुके है वही से वापिस क्योशन पूचा गया है इस टाइब के कितने questions बनते हैं clear है तो अगर इससे पहली वाली वीडियोज आपने नहीं देखिए तो आपको आई बटन में playlist का link मिल जाएगा या फिर आप channel पर video sections चेक कर सकते हो clear है तो चलिए start करते हैं human physiology unit और सबसे पहला चेप्टर आते हैं पर digestion and absorption और इस सभी जो हमारे questions वगेरा इनकी PDF आफको टेलीग्राम पर मिल जाएगी description में आप चेक कर सकते हो biology notes वगेरा की भी description में link मिल जाएगे digestion and absorption से total two questions पूछे गया first question पूछा गया which of the following function is not performed by the secretion for salivary glands जो salivary glands होते हैं उनके जो secretion जो किया जाते हैं के द्वारा इसमें से कौन सा ऐसा function है जो यह perform नहीं करते हैं पहला है digestion of disacred second है control bacterial population in mouth third है digestion of complex carbohydrate and D है lubrication of the oral cavity अब हम बात करते हैं lubrication of oral cavity जोता है वो salivary glands मदद करता है उसमें salivary secret करके C option देखते है digestion of complex carbohydrate तो जो starch होता है starch आपका complex carbohydrate होता है इसको convert किया जाता है disacred के अंदर तो यह काम भी होता है control bacterial population बिल्कुल सही है lysosime के द्वारा उनको जो anti-bacterial होते हैं वो bacteria को control करते है digestion of disacred नहीं होता है क्योंकि जो आपका complex carbohydrates है starch होता है starch जो है वो disacred के अंदर उसको convert करके छोड़ देता है तो जो disacred है वो यहाँ पर आपके जो है वो digest नहीं हो सकती है तो यह काम जो है वो salivary gland नहीं करता है digestion of sacred तो answer आजाएगा option A अब anxiety में देख लेते हैं काम पर mention किया गया है तो first question cancer में मिलेगा page number 261 and 262 पर अब हम यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर जो हमें एक option दिया गया था lubricating of oral cavity तो यहाँ पर lubricating and adding of the masticate food यह mucus का काम होता है जो salivary के अंदर था ओके ले रहे तो यह यहाँ से एक point यहाँ से clear हो गया second का है यहाँ से देखिए ध्यान से the chemical process of digestion is initiated in the oral cavity by the hydrolytic action of the carbohydrate splitting enzyme salivary amylase तो carbohydrate splitting enzyme तो है इसका मतलब जो complex carbohydrate है उसका digestion तो हो फाएगा for example starch हो गया दिखावा देखिए about 30% of starch is hydrolyzed here by the enzyme into disaccharide अब यहाँ पर देखिए starch है salivary amylase होता है clear है जो salivary glands के दूर सीक्रेट होता है और यहाँ पर उसके बाद में यहाँ पर नोर्स के अंदर भी lubrication वाला point यहाँ पर लिखा हुआ है इसके लाब यहाँ पर आप देखो carbohydrate splitting enzyme लिखा हुआ है salivary amylase और disaccharides के अंदर convert करने वाला lysozine present यह antibacterial यहाँ सारा anxiety से बट इससे पहले नीट में यहाँ से क्योंस नहीं आया है बट इससे नीचे वाला जो portion of mucos of stemma यहाँ से इन पॉइंट से काफी बार 15 16 18 19 20 में क्योंस आचुका था इससे पहले वाला जो point है यहाँ से पहले already क्योंस नहीं आये वा था given below are two statement हमें दो statement दिये statement one and statement two और हम से यह पूछा कि कौन सी statement correct और incorrect है पहली statement है fatty acid and glycerol cannot be absorbed into the blood यानि जो fatty acid and glycerol होते हैं वो blood के अंदर absorbed नहीं हो सकते हैं सेगिंड है specialized lymphatic capillaries called lacteals carry chylomicron into lymphatic vessel and ultimately into the blood तो यहाँ पर हम देखते हैं कौन सी statement correct है और incorrect तो fatty acid and glycerol जोते हैं वो directly absorb नहीं होते हैं blood में यह बिल्कुल सही है specialized lymphatic capillaries होते हैं जिनको lacteals बोलते हैं वहाँ पर यह जो आपकी fats वगिरा होती हैं वो काईलों-micron के अंदर convert होती हैं वहाँ पर lymphatic vessels होती है वो उनको क्या करती है अब्सक्राइब करती है और ultimately blood में पहुंचाती है यह भी बिल्कुल सही है तो both statement हमारी जो है वो correct है तो both statement one and two जो है वो correct है तो हमारा answer बनता है option B अब NCRT में देख लेते हैं कहां पर mention किया गया है पेसर में मिलेगा page number 264 just last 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 में हम चले जाते हैं तो बिल्कुल last line यहां पर read करेंगे देखिए यहां पर साफ साफ लेका है fatty acid glycerol being insoluble यह insoluble cannot be absorbed into the blood यह यह blood के अंदर directly absorbed नहीं हो सकते हैं यह line as it is copy paste है उसके बाद में हम आगे देखते हैं they are first incorporated into small droplets called the micelles which move into the intestinal mucosa they are reformed into a very small protein coated fat globule called kailomicron अब यह kailomicron के अंदर हो जाती है अब यहां पर देखियागे which are transported into the lymph vessel lacteals यह क्याती specialized lymphatic vessels जिनको lacteals बोलते हैं यह क्या करते हैं in the village these lymph vessels ultimately release the absorbed substance into the blood stream और फिर उसके बाद में यह blood stream के अंदर उसको भेज देते हैं तो यहां से यह जो point है वो हमारा बिल्कुल clear हो जाता है इसके according दोनों statement जो वो correct आती है अब हम बात करें absorption of digested food तो यहां पर यह वाला जो portion है यहां से नीट 2013 और 14 में क्यूसन आ चुका था बट अभी जो क्यूसन आ है उससे अरड़ी पहले कभी नीट में क्यूसन नहीं आया था हाँ यह देगे fatty acid and glycerol being unsolubal और फिर यहां पर यह पूरा जो है लेक्टियल वगेरा और विलाइव आगेरा काईलो माइकरोन के वारे में दिया है यहां से नीट में क्यूसन नहीं है यह कंड़क्टिंग पार्ट होता है यहां पर पूछाए कि कौन ऐसा चीज है जो कंड़क्टिंग पार्ट का फंक्शन नहीं है फिर्स्ट है प्रोवाइड सर्फेस फोर डिफ्यूजन ऑफ ऑक्सिजन और कार्बन डाइक्शन जो कंड़क्टिंग पार्ट है यहां पर यह जो इनेट एर है उसको बोड़ी टेमप्रेचर के बराबर लेकाते है ऊच्चेंज पार्ट है वहीं पर तो ऐक्सिजन और सियोटू जो है वो डिफ्यूज कर पाएंगे एक्स्चेंज कर पाएंगे तो यह काम एक्सचेंज पार्ट का है, कंड़क्टिंग पार्ट करना यह तो अंसर आजाएगा option A, अब NCRT में देख लेते हैं, कामपर मेर्जिन किया हुआ है, पेस्ट का आज़क्टिंग पार्ट के फंक्शन पूचेंग पार्ट के अंदर होती है, अब कंड़क्टिंग पार्ट के फंक्शन यहां पे लिखे है, है clear it from foreign particle जो option में दिया हुआ था humid eye and also bring the air to the body temperature यह भी दिया हुआ था अभ यहां पर यह exchange part का का काम है exchange part is the site of actual diffusion of O2 and CO2 between the blood and atmosphere यह diffusion वाला exchange का है conducting part का नहीं है इसलिए यह answer आ जाता है purely answer और हम biology के notes की बात करें तो यहां पर यह conducting part और exchange part यहां पर लिखाव है conducting part के यह सारे function और यह exchange part के function है इससे यहां पहले से कभी कोई question नहीं आया है यहां से पहली बार जो है वह नीट में question आया है second question है under normal physiological condition in human being every hundred milliliter of oxygenated blood can deliver fill in the blanks milliliter of oxygen to the tissue यानि normal physiological condition में जो human beings होता है अगर वह 100 milliliter oxygenated blood लेके जा रहा है तो उसमें कितनी milliliter oxygen होती है 10 milliliter to 5 या फिर 4 milliliter तो यहां पे pure NCRT based है साब साब लेकर रखा है 5 milliliter तो answer आ जाएगा option C अब NCRT में देख लेते हैं कहां पर mention किया गया है यहां पर ट्रांस्पोर्ट of oxygen में अगर हम जाते हैं तो बिल्कुल last line पढ़ते हैं every 100 milliliter of oxygenated blood can deliver around 5 milliliter of oxygen to the tissue under normal physiological condition तो यहीं से यह direct line पूछे गई तो यहां पर answer आता है 5 milliliter clear है और हम notes की बात करें तो जो transport of oxygen है यहां से और इससे उपर वाले जो transport of gases है यहां से कई बार क्यूशन आ चुका है और transport of oxygen है यहां से अगर हम बात करें तो 1620 और 2021 में उपर वाले portion से जरूर क्यूशन आया था बट यहां पर जो यह last line लिखी है जांपर यह लिखा हुए कि 100 milliliter oxygen जो 5 milliliter को यह पहली बार जो वो नीट में यह line दी गई है clear है इस चेप्टर हमारा body fluid and circulation और इस चेप्टर से भी total two questions आयो है first question पूचा गया given below are the two statement दो statement दिये statement one और two और वापिस वही correct incorrect बताना है first statement दिये the coagulum is formed of network of threads called thrombin second statement दिये spleen is the graveyard of the erythro site okay तो पहले statement देखते हैं the coagulum is formed by the network of threads called thrombin तो एक enzyme है या पर आता है fibrins क्या आता है fibrin अगर आता तो होता thrombin तो एक enzyme है okay तो यहां पर यह चीज जो है वो गलत लिखे हुई है spleen is the graveyard of erythro site बिलकुल सही है तो statement वन जो है वो incorrect है statement two जो है वो correct है तुमारा answer बनता है option a अब NCRT में देख लेते कापर mention किया हुआ है number 281 पर हम first line देखते हैं first statement यहां पर लिखा हुआ देखिए it is a clot or coagulum formed mainly of a network of threads called fibrins अब यहां पर यह जो clot or coagulum बनता है वो fibrin से बनता है thrombin से नहीं अब fibrin are formed by the conversion of inactive fibrinosin in the plasma by the enzyme thrombin तो thrombin क्या करता है fibrinosin को fibrin में convert करने में help करता है और यहां पर यह जो threads बगर होते हैं वो fibrin के होते हैं इसलिए यह जो thrombin के नहीं होते हैं इसलिए statement जो ती वो गलत थी प्लेयर है और एक यहां पर हमारे सामने एक और statement लिखा था erythrocyte अब यहां पर देखिए formed elements के अंदर हम जब जाएंगे तो erythrocyte और rbc erythrocyte को क्या बोले जाता है rbc यह नहीं red blood cells बोले जाता है इसी paragraph में lights rbc have an average lifespan of 120 days after which they are destroy in the spleen यहनी spleen के अंदर वो destroy होती है और यह क्या करा रहता है graveyard of rbc that is erythrocyte clear है यहां से यह line जो वो clear हो जाती है अगर हम notes की बात करें तो यहां पर दो कि erythrocyte और red blood cells में यहां से इस portion से क्यूसन आ चुका है 15 और 17 में बट यह जो graveyard of rbc है आपको बता दूगी AI PMT में पहले एक बार क्यूसन आया था बट यहां पर अभी इससे 2022 में दुबारा क्यूसन आया है हाँ यहां पर जो है वो AI PMT से क्यूसन आ चुका है यहां पर highlighted portion यह क्या हुआ नहीं है clear है उसके लावा अगर हम बात करें यहां पर जो मारा fibrin वाला portion था coagulation वाला portion था तो यहां पर देखी जो fibrin है inactive fibrin उजन into fibrin thrombin यह वाला 2021 में क्यूसन आ चुका है बट इन्हें cloud clouding from the thread like fibrins यह highlighting notes बागेर में क्या हुआ इससे उपर वाली line से पहले बार आए इससे नीचे वाली 2021 में था इससे अबाव वाली लाइन से 2022 में आ गया ओके second question पूछा गया which one of the following statement is correct या नहीं कौन सी statement correct है यहां पर first है increased ventricular pressure cause closing of the semi-lunar wall second है the atrioventricular node that is AV node generate an action potential to stimulate atrial contraction see the tricuspid and the bicuspid wall are open due to the pressure exerted by the simultaneous contraction of the atria and D have blood moves freely from atrium to the ventricular during the joint diastole हम यह बताना है कि कौन सी statement बिलकुल correct है अब यहां पर देखें increased ventricular pressure cause closing of the G decrease ventricular तो यह गलत हो गई the atrioventricular generate action G नहीं वह ऐससे note करता है paste maker उसको बोलते हैं यह गलत हो गया the tricuspid and bicuspid wall are open due to the blood होता है atria के अंदर उसके pressure से यह open होते है not a contraction of atria यह गलत हो गया bloods move freely from atrium to the ventricular during joint diastole यह बिलकुल सही है तो हमारा answer आ जाएगा option D अब NCRT में देख लेते कांपर मेंशन किया हुआ है तरह में मिलेगा page number 284 पर 284 पर हम एक एक client देखते हैं पहले तो AV node जो बोला था कि वह action potential को generate करता है वह बिलकुल भी नहीं यह देखिए आपे लिखा the sa node can generate the maximum number of action potential is responsible for initiating and maintaining the rhythmic contract activity of the art therefore is called the pass maker तो यह ऐसे node होता है एसे net की full form क्या है साइनो एट्रियल node यह वाला not AV node यहां पर जो action potential को generate किया जाता है उन्होंने बोला है बिगन कर रहे हैं जब वो joint diastole के अंदर है यानि बिलकुल relaxed state में है तब क्या हो रहा है यहां पर वही लाइन देखिए as the tricuspid and bicuspid wall are open blood from the pulmonary venen venenka flow into the left and right ventricle respectfully through the left and right atria यानि atria से होते हुए ventricular में directly चला जाता है जब वो किसमें रहते हैं joint diastole में रहते हैं और यही बोला गया था blood moves freely from atrium to the ventricle during joint diastole इसलिए हमारी जो statement थी वो correct थी एक AV node वाले incorrect क्यों थी वो भी आपको समझ में आ चुका होगा अब हम बात करते हैं जो हमारे dal इसलिए उनकरीज वेंट्रीक्लर प्रेशर वागए यहां से हमारे सेमीलोर वाल्व होते हैं वह क्यों पे देगिए यहां पर जो आपका यह लिखावा था कि वह सेमिल्यूनर वर्ड क्लोज होते हैं वह यहां पर नहीं होते हैं इसकी वज़े से इंक्रीज होने की वज़े से पहला से दूसरा पॉइंट यह देखिया पर एस दा वेंट्रिकुलर प्रेसर डिक्लाइन फर्द दा यहां से यह जो फोट्पॉइंट है यह भी यहां से हमारा क्लियर हो जाता है क्लियर क्यूशन की बात करें काडियक साइकल वाले तो जो ऐसे नोड वाला पॉर्शन है यहां से नीट 2019 में क्यूशन आया था और यहां पर भी अगर आप देखोगे तो एक्सेंट पोटेंशल व जो जो आप अगर कहीं भी देखोगे तो यहां से पहले इससे पहले और कहीं से भी क्यूशन जो नहीं आया था ओके नेक्स्ट अमारा चैप्टर एक्स क्रेटरी प्रोडबक्ट एंड देयर ऐल्यमिनेशन इस चैप्टर से केवल वन क्यूशन आया और वह भी लिंक है एनि यूरिको टेलिक कौन से होते हैं नाइट्रोजन वेस्ट जो है वो पैलेट और पैस्ट की फॉर्म में किसके दर लिए इसके ज़ता है पैवो और निथो राइनस या फिर सैलमेंडरा या फिर हीपो केमपस तो देखें जो बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स होते हैं वो यूरि आपका किसके दर आता है एंफिबियंस के अंदर आता है और हिपो केमपस आपका जो होता है वो किसके दर आता है बोनी फीसिस के अंदर आता है यहां पर जो रेप्टाइल और बर्ड्स में से पैवो जो वो बर्ड्स में आता है तो आंसर आजाएगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन वेस्ट एज यूरिक एसिड इन दा फॉर्म ओफ पैलेट और पैस्ट यही तो पुला गया था इन दा फॉर्म ओफ पैलेट और पैस्ट विदे मिनिमम लोस ओव वाटर इस काल्ड यूरिको टैलिक अब जो रेप्टाइल्स बार्स एंड लेंस नेल्स है इनक के लएक लिखा पहले में यहां बभी दिया विक्षाइ यहां पर यहां परjor नापार ए उप्रपास्फ में और यह था और यह यह कर दा लिखाओ यह आता है मारा मेंस के अंदर इस के लौउर चOP पर भी लिया और यह और यह पात्ज पर एन को आटिवाई levar कि हम एक्स क्रीटरी प्रोड़क्ट एंड एलिमिनेशन वाले क्यूशन की बात करें तो यहां पर आप यह देखोगे कि यहां से ओर्डेडी क्यूशन आ चुका है यूरी को टेलिक अनिमल्स एप्यूशन से आ चुका है यह एक्जामपल जो है वह एनिमल किंग्डम के दिये ह कि चैनले को लम छोटीब्रल को लम होती उनके जो एडिशन बॉंड के बीच में क्या चीज प्रेजन प्रेजन होती है यह का टिलेज की बात कर रहे हैं तो अंसर आ जाएगा option c event CRT में देख लेते हैं का पर दिया हुआ है यहाँ पर इनके बीच में cartilage होगा the joint between the adjacent vertebra in the vertebral column is of the pattern and it permits limited movement जो adjacent vertebrate है इनके बीच में जो joint होता वहाँ पर क्या मिलेगा मैं cartilage मिलेंगे इसलिए हमारा answer आ गया था पैते हो joints में से अगर आप portion देखोगे fibrous joint, cartilaginous joint और साइनोवियल joint वगिरा तो यह काफी important है क्योंकि 2009, 2013, 2014, 2017, 2019 और 2021 में यहां से question आ चुका है cartilaginous वाला highlighted क्या हुआ है यहां से question आया second question पूछा गए which of the following is a correct match for the disease and symptom यानि disease और symptom में कौन सा correct match है, बाकी सभी incorrect है, एक ही correct हो सकता है first है muscular dystrophy, यह बोला गया कि एक autoimmune disorder है जहां पर progressive degeneration of skeletal muscles होता है, second में arthritis बोला गया कि यहां पर inflamed joints होती है, c tetney बोला गया कि यहां पर high calcium iron की वज़े से यहां पर rapid spam होती है माइस्थेनिय ग्रेविस में बोला गया कि यह एक genetic disorder जिसकी वज़े से skeletal muscles होती है, उनमें weakness और paralysis हो जाती है सबसे पहले बात कहते है, muscular dystrophy, यह आपकी genetic disorder है और माइस्थेनिय ग्रेविस आपकी autoimmune disorder है, तो यह दोनों यहां पर इस टाइप से गलत होगे बाकी आगे दो चीज लिखी हुई है, वो बिल्कुल सही लिखी हुई है, इनके लिए clear है, बट यह autoimmune genetic disorder है पे exchange कर दिया टेटनी के अंदर low calcium mind जब होता है, तब यह चीज होती है, high पे नहीं होती है और arthritis के अंदर inflamed joint होता है, यही केवल सही लिखा है, तो अंसर आजाएगा option B second question में disorder से पुछे गए थे, चारो पहले वाले चारो disorder को लिया गया था, पहला देखे myasthenious gravis, अब myasthenious gravis के अंदर वहां पर बोला गया था genetic disorder, बट यह क्या है, autoimmune disorder है आगे से लिखा था, affecting neuromuscular genesis, leading to fatigue, weakness and paralysis of skeletal muscle, जबकि जो muscular dystrophy है, वहां पर लिखा गया था, कि यह आपका autoimmune, बट यह नहीं है, progressive generation of degeneration of skeletal muscle, mostly due to the genetic disorder, यह genetic disorder है, तो यह चीज़ वहां पर change कर दी गई थी, अब देखे, टेटनी, rapid spam wild contraction muscle due to the low calcium in the body flood, और वहां पर क्या बोला गयाता है, कि हाई calcium की वज़े से होता है, यह ऐसा भी गलत है, अब arthritis में inflammation of joint बिल्कुल सही था, इसलिए मारा answer आ जाता है, इसलिए की बात करें, तो disorder of muscular and skeletal system, यह वाला पूरा portion काफी important है, सभी portion important है, क्योंकि देखो 12 में, फिर उसके बाद में 13, 16, 19, 20 और 2021, और इसके बाद में 2022, यानि last 4 years है, तो continue यहां से की उसलिए आये, और यहापे link भी रखा है, all are important, और यह साब साब बता दिये, यहापे first second, third, fourth, second question आये वे है, clear है, third question यहाँ पर इस chapter से session reason पूछा गया है, given below the two statement, one label is session and other is label is reason, तो session में बोला गए, osteoporosis is characterized by the decreased bone mass and increased chance of fracture, reason दिया गए, common cause of osteoporosis is increased level of the estrogen, अब session reason में पहले तो यह देख लिनी चाहिए, कि दोनों statement सही है या नही है, तो osteoporosis is characterized by decreased bone mass and increased chance of fracture, बिलकुल स ही है, अब osteoporosis का common reason क्या हो सकता है, या पर decrease level of estrogen, not increase, तो यह गलत हो गया, अब A तो सही है हमारा और R जो वो incorrect लिखा है, तो A correct बट R is not correct, तो हमारा answer बनता है, option D, अब NCRT में देख लेते हैं कांपर मेंशन क्या हुआ है, ओके third question भी हमारे बिलकुल इस से नीचे वाले disorder से ले लिया था, osteoporosis, यहां पर देखे, यह लाइन लिखी गई थी, अब age-related disorder होता है, characterized by decreased bone mass and increased chance of fracture, यह लाइन जो है, वो ली गई थी, बिलकुल सही है, वो SSN में लिए गने की थी, अब common cause क्या देखे, decrease level of estrogen is the common cause, वहां पे increase लिखा है, वो गलत हो जाता है, decrease level हो तो वो common cause बिलकुल सही होता, और SSN reason का सही हो जाता है, वो correct explanation होती, तब हम बोल सकते थे कि हाफ वो चीज़ होती, बट अब यहां पर यह statement गलत लिख दी गई है, क्योंकि वहां पर increase लिख दिया, गए decrease की वज़े, इसलिए answer यहां से आ जाता है, यह तो हमने अभी आपको बताया था regarding synapses, जो synapses है, उसके according incorrect बताना है, बाकी सभी correct है कि अवल एक incorrect वो बतानी है, first है, impulse transmission across a chemical synapses is always faster than across a electrical synapses, second है, the membrane of pre-synaptic and post-synaptic neuron are in close proximity in an electrical synapses, and C है, electrical current can flow directly from one neuron into the other across the electric synapses, and D है, chemical synapses use neurotransmitter, तो incorrect बताना है, तो impulse transmission जो आपके electric के अंदर fast होती है, इस compared to chemical, बट यहां पे लिखा कि chemical में always fast होती है, due to electrical, यह गरत लिखा है तो आपसर आ जाएगा option A, यह incorrect statement है, पेज नमबर 319 पे, और 319 पे हम यहां पे देखिए, transmission of impulse, और यहां पर हमें चीज़ वो मिल जाएगी, जो हमारे सामने होनी चीए, पहला देखिए, last में, impulse, यह वाले यहां पे लिखा है, impulse transmission across and electrical synapse is always faster than that across a chemical synapse, तो electrical synapse होती है, वो faster होती है, as compared to chemical, और यही चीज़ जो थी, वो यहां पे गलत लिखी होती, इसलिए यहां पे answer आ जाता है, एक line यह दिखा होता है, at electrical synapse, the membrane of pre and post synaptic neuron are very close proximity, यह वाला point भी यहां से हमारा बिल्कुल clear हो जाता है, clear up, इसके लाव देखिए, next वाले, electric current can flow directly from one neuron to other across these synapse is, यह वाली line भी थी, यह भी हमारी हो जाती है, अब chemicals में जो है, वो neurotransmitter होते हैं, यहां पे यह लिखा हुए, chemical called neurotransmitter are involved in the transmission of impulse है, these synapse में, chemical synapse में, जो neurotransmitter ह होते हैं, यह line भी यहां पर copy request यहां पर थी, बट यहां पर यह वाली line जो थी, वो गर्याती होई थी, तो यहां से हमारा जो answer था, वो आ गया था, हम बात करते हैं, transmission of impulse के यहां पर देखिए, यहां पर यह electrical synapse, chemical synapse, electrical synapse, यहां पर यहां से पहले question नहीं आया है, बट अगर यहां से नीचे वाली line, chemical synapse, यहां पर लिखा हुए, और इसके लाबाद यह neural transmitter रिलीज करते हैं, यहां से 2013 और 17 में question जरूरा है, बट यह वाला जो section है, जहां से आपकी answer बनती है, यहां से पहले question नहीं आया है, बट यहां पर यह complete चीज़े जो notes में cover की हुई है, chemical coordination and integration और इस chapter से केवल one के उससना है, यहां पर भी और यह प्यूचा गया है, which of the following are note the effect of parathyroid hormone, यहां पर थाइराइड होर्मोन को कोण से एक effect नहीं है, note, यह बता है, first है, stimulate the process of bond resorption, second है, decrease calcium level in the blood, third है, reabsorption of calcium by renal tubules, D है, decrease the absorption of calcium from digestive food and C है, increase metabolism of carbohydrate, तो यहां पर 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 थाइराइड होर bond resorption, यह पराइरोड करता है, बिल्कुल सहीं लिखा हुआ है, decrease calcium, यह increase करता है, decrease नहीं करता है, यह गलत लिखा हुआ है, decrease the absorption of calcium from digestive, यह गलत लिखा है, increase करता है, decrease नहीं करता है, गलत लिखा है, increase metabolism, यहां पर पराइरोड जो होता है, वो calcium iron को maintain करता है, यह काम यहां पर इस आता है option C अब NCRT में देख लेते हैं कांपर मेंचिन किया हुआ है इस कांसर हमें मिलेगा NCRT के page number 335 पे और यहां पर देखे सबसे पहले जो metabolism of carbohydrate बताएगा था थाइरोइड करता है thyroid hormone control the metabolism of carbohydrate protein and fat तो वो जो हमारे पास बोलेगे था increase metabolism of carbohydrate यह कांप थाइरोइड का होगा पैरा थाइरोइड करना होगा अब पैरा थाइरोइड के अंदर क्या क्या लिखे हैं पॉइंट्स वो देखते हैं सबसे पहले देखे पैरा थाइरोइड hormone increase the calcium level in the blood वहां पे क्या बोल गया था decrease calcium level in the blood तो गलत हो गया था increase करता है पहला हो गया ओके पैरा थाइरोइड एक्ट्स ऑन्दा प्रोसेस ऑफ बॉन्ड रिजॉप्शन यह बिल्कुल सही है यह लाइन हमारी बिल्कुल सही थी अब यहां पर देखे लिए पेटीऋचे पूर्फिय और प्रोसे स्टीम्यलेंड रिजॉप्शन ऑफ कल्शियम बाई धा रिनल ट्यूब्ल सही लिखावा था ओके डी डी री एब्सॉप्शन ऑफ केल्शियम बाई रिनल ट्यूब्ल यह बिल्कुल करेक्ट था अब यहां पर देखे एडिकरीज केल् और यहां से कभी भी नीट में किशन नहीं आया हुआ है यह पहली बार यहां से कुशन बन रहा है महां यह पॉइट्स जरूर सारे कवर हैं बट यहां से उल्रडी पहले को क्युचन ही था है